सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट द परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर सेवनटीन डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। क्लास एट्थ की वर्कशीट है बच्चों, विषय है विज्ञान 27 नवंबर 2020 की वर्कशीट है और टॉपिक है धातु एवं अधातु। तो स्टार्ट करते हैं वर्कशीट। हमने धातुओं और अधातुओं के भौतिक गुणों के बारे में जाना और उनकी तुलना भी की। लास्ट वर्कशीट की बात हो रही है। आज हम धातुओं एवं अधातुओं के रासायनिक गुणों की तुलना करते हुए उन सभी की पुनरावृत्ति करेंगे। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखिए रासायनिक गुण दिखाए हुए हैं यहाँ, ठीक है, और इस कॉलम में धातु, यहाँ पर अधातु। ठीक है, जब आप इसका अंतर दिखाएंगे तो आपको ऐसे ही कॉलम बनाने होंगे। आगे देखते हैं, ऑक्सीजन से अभिक्रिया, तो धातुओं में क्या है, धातुएं ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर धातु ऑक्साइड बनाती हैं। Example two M G plus O two, two M G O हो गया। ये रासायनिक सूत्र दिया हुआ है आपको। अधातुओं से अभिक्रिया कर अधातु ऑक्साइड बनती है, जैसे S plus O two S O two. अब नेक्स्ट देखेंगे ऑक्साइड की प्रकृति। धातु ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है। लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। Two M G O plus two H की two O two M G O H की टू। अधातु ऑक्साइड की प्रकृति अम्लीय होती है, नीले लिटमस को लाल कर देती है। एस ओ की टू प्लस एच की टू ओ, एच की टू एस ओ की थ्री। जल से अभिक्रिया, धातुएं जल से अभिक्रिया कर धातु हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस बनाती हैं। और अगर अधातुओं के रासायनिक गुण की बात करें, अधातुएं जल से अभिक्रिया नहीं करती हैं। अम्लों से अभिक्रिया की अगर हम बात करते हैं, धातुएं अम्लों से अभिक्रिया कर लवण और हाइड्रोजन गैस बनाती हैं जो पॉप ध्वनि के साथ जलती है। धातु प्लस अम्ल, लवण plus H two, two N A plus two H C L plus two N A C one plus H two. अधातुएं अम्ल से अभिक्रिया नहीं करती हैं। क्षारों से अभिक्रिया, कुछ धातु क्षार से अभिक्रिया कर लवण और हाइड्रोजन गैस बनाती हैं। धातु प्लस क्षार, लवण प्लस एच की टू। अधातुओं की क्षार से अभिक्रिया बहुत जटिल होती है। विस्थापन अभिक्रिया पढ़ लेते हैं। जब किसी अधिक अभिक्रियाशील धातु को कम अभिक्रियाशील धातु के जलीय विलयन में रखा जाता है, तब अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातु को उसके जलीय विलयन में से विस्थापित कर देती है। जैसे जिंक को कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन में रखने पर वह कॉपर को विस्थापित कर देती है। ठीक है बच्चों, अब क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। क्या होता है जब धातुएं अम्ल से अभिक्रिया करती हैं, इसका एक उदाहरण लिखिए। तो इसका आंसर हम लिख देंगे, देखिए इसका आंसर हम यहाँ से लिखेंगे। धातुएं अम्लों से अभिक्रिया कर लवण और हाइड्रोजन गैस बनाती हैं जो पॉप ध्वनि के साथ जलती है। ये आप आंसर लिख लेंगे इसका। अब क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, आप ये कैसे जांचेंगे कि धातु के ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है? तो देखिए इसका आंसर आप कहाँ से लिखेंगे, यहाँ से लिखेंगे बच्चों। धातु ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है। फिर आप ये भी लिखेंगे क्योंकि, ठीक है, ब्रैकेट नहीं लगाएंगे, ब्रैकेट हटा दीजिए। फिर आप लिखेंगे क्योंकि ये है लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, ठीक है, ये भी लिख लीजिए आप, क्योंकि ये है लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये आपका आंसर हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, एक अम्ल और एक क्षार का नाम लिखिए। तो देखिए इसमें आपको क्या लिखना है, अम्ल का नाम साइट्रिक अम्ल और क्षार का नाम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये आपका आंसर हो गया, आंसर नंबर थ्री हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फोर थोड़ा समझने की ज़रूरत है। क्वेश्चन नंबर फोर है, रासायनिक गुणों के आधार पर धातु और अधातु में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए बच्चों, रासायनिक गुण के आधार पर ये पांच पॉइंट दिए हुए हैं इसमें, ये जो टेबल बनी हुई है, है ना, जो हमने पढ़ी है ये, तो आप पांच मत लिखिए, आप बस तीन पॉइंट लिख दीजिए। एक ये पॉइंट लिख देना फोर्थ का फर्स्ट, ठीक है, एक आप लिख देना ये वाला पॉइंट, फोर्थ का सेकंड लिख दीजिए, चलिए ठीक है। और अगर आप पांचों लिखना चाहें तो आप पांचों भी लिख सकते हैं बच्चों। और आप एक ये वाला पॉइंट लिख दीजिए, ठीक है। और अगर आप पांचों पॉइंट लिखना चाहते हैं तो देखिए मैंने निशान तो यहीं से लगाया, यहाँ गुड़ से स्टार्ट करेंगे आंसर नंबर फाइव, ऐसी टेबल बनाएंगे धातु और अधातु की, और आप यहाँ तक आंसर लिख देंगे, यहाँ तक जटिल होती है, ठीक है। अगर पांचों पॉइंट दे देंगे तो अच्छा है, जिस बच्चे को छोटा आंसर लिखना है वो थ्री पॉइंट लिख सकता है। रासायनिक गुण दिखाना एक कॉलम में, एक में धातु और एक में धातु का अंतर दिखाना, और सामने सामने वाले ही कॉलम लिखने हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया आंसर फोर। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, कौन सी गैस पॉप ध्वनि के साथ जलती है? तो आप आंसर में लिखना हाइड्रोजन गैस, ठीक है बच्चों। आपकी वर्कशीट सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.